दोस्तों I am sure आपने पहले कई बार chole और न्यूट्रेला अलग अलग इंडिविजुअली बनाए होंगे, लेकिन दोनों को मिला करके आज जिस तरीके से मैं बना रही हूँ, ये बहुत ही बढ़िया बनते हैं दोस्तों, यकीन मानिए। आप जब भी इसे ट्राई करेंगे, जिन्हें भी आप बनाकर खिलाएंगे वो ज़रूर खुश हो जाएंगे और आपको रेसिपी पूछ कर जाएंगे। आप इस रेसिपी को भटूरे के साथ, पूरी के साथ, रोटी के साथ, तंदूरी रोटी के साथ, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, अलग अंदाज में हम इसे बनाएंगे बहुत ही यूनिक तरीके से। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल sony's kitchen.
सबसे पहले एक कप chole को पाँच घंटे के लिए मैंने पानी में भिगो लिया था। पाँच घंटे के बाद पानी को निकाल कर फ्रेश पानी के साथ कुकर में मैंने ले लिया है। अब इसी के साथ हम ऐड करेंगे एक कप न्यूट्रेला या जिसे सोया बड़ी कहते हैं। इसे भी मैंने पानी में एक बार धो लिया है और फ्रेश पानी के साथ कटोरी में रखा है। अब इसमें से निचोड़ करके सोया बड़ी को निकालेंगे और कुकर में डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच लहसुन की कली, एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तीन तेज़पत्ता, दो तीन हरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और इसमें एक इंग्रेडिएंट जो जाएगा वो है चाय, यानी कि डिकॉशन। इससे अच्छी कलर आती है। इसके जगह आप आंवला डाल सकते हैं सूखा, या फिर सोया सॉस भी डाल सकते हैं। मैंने एक छोटी चम्मच चाय पत्ती को एक कप पानी में उबाल लिया है, पका लिया है और फिर इसे छान कर मैं ले रही हूँ। अब गलती से भी चाय में चीनी मत डाल देना। चलिए कुकर का ढक्कन बंद करते हैं। मीडियम फ्लेम पे कुकर में पाँच विजल आने तक इसे पकने देंगे। तब तक हम कुछ मसाले पीस लेते हैं। मिक्सर जार में मैं ले रही हूँ तीन बड़े टुकड़ों में कटे हुए प्याज। प्याज को हम पीस लेंगे बिना पानी डाले। प्याज पीस चुका है, इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र करेंगे और सेम मिक्सर जार में आधा इंच का अदरक ले ले, कुछ दस से बारह कली लहसुन की ले लेंगे और तीन चार हरी मिर्च डाल रही हूँ। आप हरी मिर्च की क्वांटिटी चाहे तो कम कर सकते हैं। थोड़ी सी पानी डालकर इसे भी पीस लेंगे। चलिए इसे भी एक कटोरी में ट्रांसफ़र करके मैंने दो छोटे साइज़ के टमाटर या फिर एक बड़ी साइज़ के टमाटर ले सकते हैं, इसे भी मैंने पीस लिया है। अब तब तक हमारा जो कुकर है ठंडा हो चुका है, अच्छे से chole भी पक चुका है। चलिए चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर कितनी सुंदर आई है, क्योंकि हमने इसमें डिकॉशन डाला था। chole को भी चेक कर लेते हैं, बहुत गर्म है, हाथ में नहीं ले पा रही हूँ। वाह, बहुत अच्छा पक गया है। देखिए कोई सोडा हमने नहीं डाला है, फिर भी chole बहुत अच्छे से पक चुकी है। chole पक चुकी है तो ऑब्वियसली न्यूट्रेला पक गई है। और यहाँ पर लहसुन की हालत देख सकते हैं, बिल्कुल स्मैश हो रही है। पहले हमने थोड़े से लहसुन इसीलिए डाले थे ताकि फ्लेवर बहुत ही अच्छी आए। अब इसमें जो खड़े मसाले हैं इसे भी हम हटा लेंगे, इसकी अभी कोई ज़रूरत नहीं है।
और चलिए अब हम लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा, दो छोटी इलायची और एक छोटा सा तेज़पत्ता। जीरा जैसे ही क्रैकल हो जाए फ्लेम को लो पे करेंगे और इसमें प्याज का पेस्ट डालेंगे। इस वक्त आप थोड़ा सा दूर खड़े रहिए, प्याज मतलब तेल का छींटा आ सकता है। प्याज डालने के बाद मीडियम फ्लेम पे प्याज को हमें अच्छे से भुनना है, लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। अगर यहाँ पर आप प्याज को भुनने में आलस किए तो पूरी रेसिपी की टेस्ट ख़राब हो जाएगी, तो प्याज को बहुत अच्छे से भुनना है। अब इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने ऑलरेडी पीस कर रखा था। इसे भी एक मिनट के लिए भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर कितना सुंदर आया है, क्योंकि प्याज को हमने बहुत अच्छे से भून कर लिया था। अब इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। इसी के साथ हम इसमें नमक भी डालेंगे, तो एक बार मिला लेते हैं। नमक डालते हुए ध्यान रहे, हमने chole को पकाते समय नमक ऑलरेडी डाला है, तो अभी बहुत ही कम हम इसमें नमक डालेंगे जितना हमें टमाटर के लिए चाहिए। इसे भी मिला लेते हैं। इसी वक्त इसमें कुछ पाउडर मसाले भी ऐड कर देंगे, साथ में टमाटर भी पकेगी, मसाले भी पक जाएंगे। तो सबसे पहले मैं दो छोटे चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप तीखा लाल मिर्च पाउडर लेते हैं तो क्वांटिटी कम करें। हल्दी पाउडर डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच, ज़्यादा हल्दी ना डालें, इससे कलर ख़राब होगी। तीन छोटे चम्मच मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर। इस रेसिपी में धनिया पाउडर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ही डाली जाती है। एक छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर डाल रही हूँ, दो छोटे चम्मच आमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास आमचूर नहीं है तो आप रेडीमेड chole masala पाउडर डालें। रेडीमेड chole मसाले में अनारदाने का पाउडर होता है, तो उसमें आपको आमचूर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छे से मिला लिए हैं सारे मसालों को, आप देख सकते हैं। अब हम इसे ढक करके पकाएंगे, जिससे कि मसाले भी पकेगी, टमाटर भी पक जाएगी। फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखें, लो फ्लेम पे ही लगभग तीन मिनट के लिए इसे पका लेंगे। बीच में ढक्कन हटाकर एक बार ज़रूर चला लें। तीन मिनट के बाद देखिए मसालों में से तेल बहुत अच्छे से अलग हो गई है। मसालों की कलर जो है थोड़ी सी और डार्क हो गई है। बहुत अच्छे से मसाले पक चुके हैं। एक बार फिर से इसे चला देते हैं। अब ग्रेवी के लिए तीन चौथाई कप मैं इसमें पानी डाल रही हूँ, क्योंकि chole और न्यूट्रेला में इतना पानी नहीं है। अगर आपने chole पकाते समय ज़्यादा पानी लिया है तो आपको यहाँ पे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ग्रेवी की कलर देख सकते हैं, कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, टेक्सचर देखिए कितनी सुंदर आई है। अब इसे बहुत लजीज लग रही है। अब इसमें हम ऐड करेंगे chole masala. दो छोटे चम्मच chole masala पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिला लेते हैं। अब जो ऑलरेडी हमने chole और न्यूट्रेला पका कर के लिए थे वो ऐड करेंगे पानी के साथ।
अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे ढक करके सब्जी को हमें पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकने देना है। पाँच मिनट के अंदर एक बार ढक्कन हटाकर चला सकते हैं। पाँच मिनट में सब्जी अच्छे से पक जाएगी, ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी और सारे फ्लेवर्स जो है न्यूट्रेला के अंदर, chole के अंदर तक आएंगे। तो चलिए ढक देते हैं। पाँच मिनट के बाद देखिए हमारी जो सब्जी है अच्छे से पक चुकी है, ग्रेवी भी गाढ़ी हो चुकी है, कलर तो इतनी बढ़िया आई है कि मैं क्या बताऊं, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई करेंगे ना, आप फिर कभी रेस्टोरेंट्स में, ढाबाओं में जाकर chole bhature या फिर न्यूट्रेला की रेसिपी नहीं ढूंढेंगे, घर पर ही इसी तरीके से बनाएंगे। लास्ट में मैं इसमें कटी हुई धनिया पत्ता डाल रही हूँ, लेकिन अगर आप चाहे तो भुनी हुई कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। धनिया पत्ता मेरी फेवरेट है, इसीलिए मैं ये डाल रही हूँ। अब इसमें एक और इंग्रेडिएंट जाएगा जिससे कि इसकी टेस्ट और बढ़ जाएगी, वो है देसी घी। एक छोटी चम्मच देसी घी ऊपर से डालिए, बस आप कमाल देखिए, इतनी टेस्ट, इतनी अच्छी फ्लेवर आएगी ना कि मतलब क्या बताऊँ। तुरंत ही इसे हम ढक देंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और दो चार मिनट के लिए इसे छोड़ दे और फिर सर्व करें। लीजिए तैयार है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार न्यूट्री chole की बहुत टेस्टी सब्जी, जिसे आप रोटी, पराठा, नान जिसके साथ भी खाएं, बार बार खाने का आपको मन करेगा। मैंने इसे सर्व किया है प्याज, मिर्ची के अचार और रुमाली रोटी के साथ। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को कीजिए लाइक और दिल खोल कर इस वीडियो को शेयर कीजिए। और हाँ, ऐसे ही रेसिपीज़ देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मैं मिलती हूँ आपसे एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching, happy cooking.